Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज है pink full moon in Libra. तो इसका काफ़ी ज़्यादा गहरा इफेक्ट आपकी ज़िंदगी में पड़ने वाला है और इसके बाद भी आने वाले समय में आपके लिए क्या मेजर चेंजेस होने वाला है। ओके, सो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रीडिंग है, प्लीज़ लास्ट तक इसको देखिए ताकि आपको समझ में आ जाए। कभी-कभी रिलेशनशिप्स का जो कैंडल ड्रॉपिंग्स होता है वो पहले आता है, कभी-कभी करियर का जो होता है वो लास्ट में आता है, बीचों बीच में आ जाता है। तो प्लीज़ स्किप ना करके लास्ट तक देखना है। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। Instagram में फॉलो करें, उसका आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। As well as also you can also follow my second channel that is a blog channel, जहाँ पे मैं डिफरेंट कल्चर्स को शो करती हूँ। सो, ये, ये जो चैनल है मेरा DIVINITY TAROT 6 does not get involve in any type of selling of bracelets as business और any type of commercial products and services या any type of paid personal predictions और एनीथिंग लाइक दैट. ठीक है, this channel is based on spirituality and nothing else. Okay, so let's proceed ahead, क्योंकि मेरा जो फिलोसॉफी है, मेरा जो पर्सपेक्टिव है, मैं आपको अपने सामने रख रही हूँ। ओके, सो ये जो रीडिंग होने वाला है ये टाइमलेस है, जेंडर न्यूट्रल है, मेल फीमेल सभी लोग देख सकते हो, कभी भी देख सकते हो, क्योंकि ये पिंक full moon के बाद वाला भी प्रेडिक्शन है। Okay, so let's start, let's find out. So देख लेते हैं कि क्या क्या सिग्निफिकेंट चेंजेस, मेजर चेंजेस, परिवर्तन आपके ज़िंदगी में आने वाला है। वो किसी भी तरह परिवर्तन हो सकता है। Okay, so please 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 मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, रीडिंग को आपको लास्ट तक देखना ही है। Okay, just a second, I light the candle. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction. Just a second guys. Hmm. Please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में क्या परिवर्तन आने वाला है, क्या मेजर चेंजेस उनके ज़िंदगी में होने वाला है। So this is for the purification. Okay, so universe, spirit guides, please guide me.
कुछ लोगों के केस में मुझे इस तरह से दिख रहा है कि आपका जो है ना शिफ्ट, ठीक है, यहाँ पे देखो विक्ट्री साइन ऑलमोस्ट चला है यहाँ पे, ओके। सो यहाँ पे जिस तरह से मुझे दिख रहा है, कुछ लोग यहाँ पे पाइसिस हो सकते हैं, कुछ लोग यहाँ पे ना एक्वेरियस कुंभ राशि हो सकता है, मीन राशि हो सकता है और तुला राशि हो सकता है। कुछ लोगों के साथ आपके साथ बेसिकली हो सकता है रिलेटेड टू लव मैटर्स हो, फाइनेंशियल मैटर्स हो या आपके निजी ज़िंदगी हो, नाइंसाफ़ी तो ज़रूर हुआ है, इनजस्टिस हुए हैं, जहाँ पे आप नियर टू डेथ एक्सपीरियंस जिस तरह से हुआ है, जिस तरह से होता है ना कि बहुत बड़े बड़े एक्सीडेंट्स अगर हो जाते हैं तो जो लोग वहाँ पे सफ़र करते हैं ना विक्टिम, मैं आपको एग्जाम्पल्स दे रही हूँ, उनको अगर पूछ के देखते हो ना तो उनको लगता है कि वो मृत्यु के एकदम पास में चले गए। तो जिस तरह से हमारे ज़िंदगी में भी अगर, ठीक है, आपकी ज़िंदगी में भी इस तरह से हुआ होगा, मैं करंट कंडीशन बोल रही हूँ या पास्ट, कि इस तरह से धोखा हुआ है, इस तरह से आपके साथ हो सकता है कि फाइनेंशियल भी हो, चीटिंग भी हो, फ्रॉड भी केसेस हुआ होगा, जिस वजह से आपको लगा कि maybe you had certain kind of you can say that suicidal thoughts हो सकता है किसी का, and maybe you wanted to end your life या क्विट समथिंग, ठीक है, क्विट करना चाहते थे, या आपके पर्सन के वजह से इस तरह से कुछ चीज़ हुआ। आगे जो होने वाला है ऑफ कोर्स, जिस तरह से विक्ट्री का सिंबल पहले ही चला है, मतलब ट्रायम्फ है, जीत हासिल होगा ऑफ कोर्स आपका, यहाँ पे जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी तरफ से मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि कुछ न्यू प्रोजेक्ट में आपका काम स्टार्ट होगा और वहाँ पे भी जो भी फंड आपको चाहिए वो ऑफ कोर्स आपको मिल जाएगा। दूसरा चीज़ है, किसी को प्रेगनेंसी अगर इश्यूज था तो डेफिनेटली गोद भराई का फंक्शन, बेबी शावर, मुझे इस तरह से लग क्यों लग रहा है कि कोई बच्चा है जिसका सपोज मतलब उस तरह से होता है ना कि बच्चे पैदे हो पैदा होते ही कि एक एक मज़हब में होता है कि क्रिश्चियनिटी में अलग, मुस्लिम में अलग, हिंदूज़ में अलग, कि कुछ ओकेशंस होते हैं उसको रिलेटेड, ठीक है, उस तरह से कुछ होने वाला है। किसी को डेफिनेटली मुझे लग रहा है स्पिरिचुअल गाइडेंस, मोटिवेशनल, ये सारे चीज़ मोटिवेट आपको बहुत ज़्यादा कोई करने वाला है या करने वाली है। हो सकता है ये आपके गाइड हो, प्रोफेसर हो, कोच हो, जिनसे आपको पूरी तरह से आपको नॉलेज मिले और आपको वाकिफ़ हो आप कहाँ पे हो और आप पीछे पूरी चीज़ सिचुएशन को छोड़ रहे हो और आगे ज़िंदगी एक सुनहरी, ठीक है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए वेट कर रहा है after the full moon, and you need to be aware of that. यहाँ पे एक केटल बन रहा है, ठीक है, तो केटल मतलब चाय या कॉफ़ी, what ever it is.
सो, जिस तरह से चाय या कॉफ़ी पीने से मतलब माइंड फ्रेश हो जाता है, जिस तरह से बोलते हैं ना एक चुस्की चाहिए होता है उसका, बस पूरी दिन में हमारा वो फ्रेशनेस मेंटेन होता है। तो वही आपके रिलेशनशिप भी होगा कि ये आपके इंसान जो है ना आपको प्रपोजल देने के लिए वेट कर रहा है। मे बी आप आप थोड़ा सा ओपन माइंडेड रहना, ठीक है। हो सकता है कुछ लोगों के लिए जिस तरह से आप एक्सपेक्ट कर रहे हो मे बी उस तरह का पार्टनर ना मिले, लेकिन उससे बेहतरीन ऑफ कोर्स आपको मिलेगा जो आपका देखभाल करेंगे, जो आपको काफ़ी ज़्यादा सिंपैथेटिक पार्टनर मिलने वाला है, पैशनेट लवर होगा वो। एंड डेफिनेटली मुझे जिस तरह से भी लग रहा है यहाँ पे एक ऑफ कोर्स मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि मुझे एक्वेरियस सिंबल दिखा, और एक्वेरियस मतलब क्या है ना, एक it's like a pot, okay, जिसके अंदर पानी होता है, ओके। तो ये इंसान जो है काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होगा, हमेशा आपको प्रपोजल देने की कोशिश करेंगे, कभी भी इस तरह का होगा नहीं कि वो भाग के चले गए and this person is not taking you seriously, आपको सीरियसली ना ले, इस तरह से हो ही नहीं सकता। ओके, ऑल राइट, यहाँ पे कुछ क्रॉस सिग्नल मतलब आ रहा है, प्लस होली साइन, ठीक है, होली ट्रिनिटी क्रॉस आ रहा है यहाँ पे। तो स्पिरिचुअलिटी के ऊपर आपका और भी ज़्यादा आकर्षण आपका होता जाएगा और इसी वे पे आप बहुत कुछ मतलब जान पाओगे जो शायद आप पहले नहीं जान पाए थे, और आप लोगों को बहुत ज़्यादा भरोसा किया करते थे। आपके जो मेंटालिटी है वो चेंज होगा। फॉर एग्जांपल आपका मेंटालिटी इस तरह से था कि लोगों के ऊपर ब्लाइंड ट्रस्ट करना, उनको फॉलो करना, ठीक है, उन वो जो भी बोल रहे हैं उस बात पे विश्वास करना, पर धीरे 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 सब कुछ चीज़ चेंज होगा। आप अपने खुद के डिसीशंस लेना स्टार्ट करोगे, ना कि लोगों के ऊपर डिपेंडेंट रहोगे। को डिपेंडेंट रिलेशनशिप अगर आप थे जहाँ पे आप सिर्फ उन्हीं के बारे में सोचते थे, अपने बारे में आपने फोकस नहीं किया, तो सारे चीज़ से आपको छुटकारा मिलेगा। यहाँ पे some rabbit is holding something, तो डेफिनेटली यहाँ पे जिस तरह से मैंने आपको बताया, very cute person, okay, personality उनका बहुत ज़्यादा सोबर हो सकता है, प्लेजेंट पर्सनालिटी, बहुत शांति आपको मिलेगा। जो चीज़ चाहिए भाई, पैसा से ज़्यादा शांति चाहिए आजकल दुनिया में। पैसा तो सब लोग कमा सकते हैं। यहाँ पे एस ऑफ कप्स बन गए, यहाँ पे कप का शेप आ चुका है, ठीक है। सो फर्टिलिटी, अबंडेंस आपके लिए ऑफ कोर्स वेट कर रहा है। कुछ लोग के लिए करियर चेंज हो सकता है, ठीक है, आप दूसरा शहर में जा सकते हो, दूसरा कोई भी फील्ड में आप सिलेक्ट कर सकते हो, कंप्यूटर प्रोग्रामर आप हो सकते हो, नेटवर्किंग के द्वारा आपको बहुत कुछ हासिल होगा।
इन्फ्लुएंसर आप बन सकते हो, कोई podcast, blogging, any type of music channel, any type of cosmetic, ठीक है, या कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स, सर्विसेज, इस तरह का चैनल्स हो सकता है कि आप चलाओ, या खुद का शॉप आप खोलो, ऑफलाइन हो सकता है, ठीक है। मुझे लग रहा है कि ग्राफिक्स डिज़ाइनर यहाँ पे कुछ लोग हैं जो एनिमेशन के वर्ल्ड पे जाना चाहते हैं, कुछ वहाँ पे आप लोग क्रिएट करना चाहते हो अपना करियर, तो वहाँ पे भी होगा। या आपके पर्सन हो सकता है डिजिटल, ये नेटवर्किंग में हो, एनालिटिक्स में हो, कंप्यूटर में हो, वेबसाइट डिज़ाइनर हो, इस तरह से हो सकता है। क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा वेबसाइट, मुझे लग रहा है कुछ अनहेल्दी कनेक्शन जो बहुत ही ज़्यादा डर्टी था, गंदा था, ठीक है, उस चीज़ को, गंदा तो देखो मैल होता ही है जिसको हमको साफ करना पड़ता है। Every day we clean our homes, okay, to allow the fresh energy. हम लोग अपने घर को हर रोज़ साफ करते हैं, क्यों करते हैं? ताकि लक्ष्मी जी प्रवेश करें, हमारे घर में गुड ऑरा रहे, राइट, वरना कौन साफ करेगा, ठीक है। तो इस तरह से मुझे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं पे आप अपने ज़िंदगी में जो भी अनहेल्दी टॉक्सिक अटैचमेंट था, ठीक है, मैल था वो आपकी ज़िंदगी में, तो उस चीज़ से आपको छुटकारा मिल रहा है। And definitely new person is entering in your life. H letter, I letter, J K P L I बहुत ज़्यादा दिख रहा है। तो कोई सेल्फ सेंटर्ड पर्सन आपके साथ जुड़ा हुआ था शायद, या आपको अपने बारे में फोकस करने की ज़रूरत है जो आप बिल्कुल नहीं करते हो। हम्म, यहाँ पे इस तरह का शेप हो रहा है ना कि कोई आपको बहुत ज़्यादा, मुझे लग रहा है ना, प्रोवोकेशन दे रहा है, या आपके पर्सन को हो सकता है बहुत ज़्यादा प्रोवोक कर रहा है, अपने तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है। Any type of, I can feel any type of evil spirit here, कुछ इविल आत्माएं भी मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, जो मुझे सही नहीं लग रहा है। मे बी आपके घर में भी, अ, हो सकता है, so you need to cleanse them, ठीक है। वो जो भी आपके होली वाटर होते हैं ना, उसको डाल के, फिर सेज बोल के एक हर्ब्स आता है, क्योंकि आप लोग बोलते हो गाइडेंस देना, या अगरबत्ती आप कर सकते हो, दो बार आप कर सकते हो, अपने घर को नमक से साफ कर सकते हो, कोई भी इविल स्पिरिट नहीं रहेगा। आपको टेस्ट करना है तो कोई भी एक ग्लास में पानी लेके फ्रिज के पीछे या कोई भी जगह हो जो डिस्टर्बेंस ना हो, उस जगह को मैं पानी रख देना, ठीक है। आफ्टर ट्वेंटी फोर आवर्स सी कि अगर वो पानी ठीक तरह से है, ट्रांसपेरेंट है तो ठीक है, अगर नहीं है, थोड़ा सा आप देख रहे हो कुछ कुछ इस तरह से है कि उसमें कुछ आ, दिख रहा है आपको, इम्प्योरिटीज़ दिख रहा है, तो ऑफ कोर्स इविल एनर्जीज है, जितना तक मेरे नॉलेज है, ठीक है। इविल एनर्जीज होने से क्या होता है, तरक्की रुक जाता है। वास्तुशास्त्र में कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं आपके घर में रिलेटेड, इसलिए शांति नहीं आता या बहुत कुछ पैसा होते हुए भी आपको लगता है कि कमी है, इस तरह का कुछ सिचुएशन है। रिलेशनशिप में उलझन ही रह जाता है, इस तरह से हो सकता है। कुछ बात ही नहीं हुआ, मतलब कुछ प्रॉब्लम्स ही नहीं है, फिर भी दिखाई देता है कुछ प्रॉब्लम्स। ओके, रिश्ते मतलब जो भी है, बच्चे रिलेटेड कोई इश्यूज हो सकता है आपको, मतलब कुछ प्रॉब्लम्स है जो सॉल्व डेफिनेटली होंगे। यहाँ पे एक टेलीफोन बार बार दिख रहा है मुझे, so if you can expect a call, important call हो सकता है, वो आपके पर्सनल लाइफ रिलेटेड हो सकता है। कुछ टैप भी दिख रहा है, नल से जिस तरह से पानी बहता जाता है, आपके ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव ओके चीज़ बहता जाएगा। और ऑफ कोर्स हो सकता है अगर टैप दिखा है तो वाटर अगेन इमोशनल साइड, आप अपने इमोशनल साइड से कनेक्ट होंगे और आपको रियलाइज़ होगा कि एक्चुअल में प्यार क्या है, ठीक है। एक्चुअल में प्यार वो चीज़ होता है गाइस कि जहाँ पे लोग आपका साथ दे, ठीक है, गलत चीज़ में नहीं साथ देना है, अच्छे चीज़ में आपका साथ वो हमेशा दे और आपको वो कभी भी छोड़ के ना जाए जब आपका सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो उस तरह का पार्टनर आपके ज़िंदगी में आ रहा है जो कभी भी आपको छोड़ के बिल्कुल नहीं जाएंगे। अगर वो कमिटमेंट देंगे तो वो बिल्कुल ये डिसीजन लेके ज़रूर आएंगे कि आप ही के साथ ज़िंदगी बिताना है, आप ही के साथ ज़िंदगी को एक्सप्लोर करना है। ओके, तो बहुत सिग्निफिकेंट चेंजेस मुझे दिख रहा है। यहाँ पे एक किसी का फेस दिख रहा है जो मास्क है, मतलब अपने फीलिंग्स को शेयर ना करना, इसके वजह से आपको और इरिटेशन होता है। सो जस्ट फॉरगेट इट. किसी को बोलना होगा, एक्सप्रेस करना होगा तो वो कर देंगे। आप लोग बोलते हो मुझे, मैं कहाँ बोल रही हूँ कि वेट करना है, मैंने आज तक नहीं बोला है किसी के लिए वेट करना है। You should not wait for any person, you should go as per your way. आपके डिसीजन है। टैरो आपको कभी भी, ठीक है, या टैरो डिविनिटी व्हाटएवर, ये कभी भी आपको नहीं बताते हैं कि आपको ये करना है। It's a guidance that you need to follow. आपको फॉलो करना है नहीं करना है वो डिसीजन आपका होता है गाइस, मैंने नहीं बताया। अभी देखते हैं कि कितने समय के अंदर, क्योंकि आप लोग बोलते हो ज़ीरो ज़ीरो बहुत ज़्यादा दिख रहा है। ज़ीरो किसने इन्वेंट किया था? मिस्टर आर्यभट्ट ने इन्वेंट किया था। और तब लोगों को लगा था ज़ीरो मतलब शून्य, मतलब कुछ वैल्यू ही नहीं है उसका। अगर हम देखें हमारे वर्ल्ड जो है, दिस इज सर्कुलर शेप, वो भी तो एक शून्य है।
ठीक है, और शून्य में ही सारे प्लैनेट्स हैं, तो शून्य का बहुत ज़्यादा एक महत्व है, स्पेशली टैरो में भी आपने देखा है। Zero is the fool, it's all about a start in your life, fresh chapter in your life. तो होने वाला है वो, क्योंकि ज़ीरो आ रहा है यहाँ पे। हो सकता है डबल ज़ीरो ट्रिपल ज़ीरो, आप देखो, मैं हमेशा देखती हूँ सेवन ट्रिपल सेवन इस तरह से। Seven is the number for deep spirituality, exploring, ठीक है। तो हो सकता है कि आप और, आपको अगर सेवन दिख रहा है, डबल सेवन ट्रिपल सेवन, मतलब आपको और एक्सप्लोर करना है दुनिया को, और जा, मतलब अंदर तक जाना है, ठीक है। Seven is again the number for deep research, because I use, I do research, that's why मैं इस रिसर्च में, इस फील्ड में नहीं बोल रही हूँ, मेरा मैनेजमेंट में फील्ड में मैं करती हूँ रिसर्च, तो इस हो, हो सकता है इसलिए दिखाई देता होगा। सो इट्स लाइक दैट। यहाँ पे the number you can say zero तो दिखाई, उसके साथ साथ टेन, ओके, इलेवन इलेवन भी नंबर दिख रहा है मुझे, तो मे बी हो सकता है it can happen within ten days, ten weeks. आप लोग बोलते हो स्पेसिफिक बताना, in a general prediction it's not possible, but still I find it ten weeks ten months के अंदर बहुत कुछ सिग्निफिकेंट आपके लिए चेंजेस आए। अभी हम थोड़ा सा देख लेते हैं विद द कार्ड्स, क्योंकि मून आज मून का बारे में है, तो यहाँ पे इसलिए मैं मूनोलॉजी डेक को यूज़ कर रही हूँ। ओके, हम्म। मेरे पास और एक डेक है, उसको मैं यूज़ कर चुकी हूँ already. So this is the thing. So definitely क्या आ रहा है, बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट चीज़, major life changes after the full moon. Universe please guide me in the right direction. Your dreams need a practical plan. Full moon in Taurus. Okay. Hold your vision. Okay, hold your vision मतलब क्या है कि आपको अगर आपके कोई मकसद है तो आपको उसको होल्ड करके रखना है। मतलब क्या है, उसको ध्यान में रखना है, होल्ड करके वो होल्ड वाला नहीं है, ठीक है। अगर आपके कोई ड्रीम प्रोजेक्ट है, ठीक है, अगर आपका सपना है, शादी भी सपने में ही आता है, बच्चे भी सपने में ही आते हैं, फाइनेंशियल भी सपना होता है, तो उसके लिए एक प्लानिंग तो करना पड़ेगा ना आपको। ओके, देखो after the full moon you are very close to achieving your goal. देखो फुल मून ही है ये, this is like the gibbous moon. Okay, of course देखो full moon, fiery climax approaches, full moon in Aries, ठीक है। सो ऑफ कोर्स अगर कोई सिचुएशन uh, का आपको जानना था कि इसका क्लाइमैक्स क्या होगा, तो वो डेफिनेटली आ रहा है। Okay, full moon in Capricorn, the end of a tough cycle approaches. कुछ फेज से आप जा रहे थे, मुझे लग रहा है यहाँ पे बहुत सारे लोग हो सकते हैं, मकर राशि, कुंभ राशि हो सकता है, वृषभ राशि हो सकता है, ठीक है, यहाँ पे मेष भी है, ठीक है, तुला राशि भी हो सकता है कुछ लोग। It's time to release negativity, full moon in Scorpio.
ठीक है, स्कॉर्पियो में आ रहा है तो डेफिनेटली आपको बोल्ड होना है। आपके पास भी मैंने आपको बताया जो भी पार्टनर आएँगे वो काफ़ी ज़्यादा लॉयल होंगे, डिवोटेड होंगे गाइस। ओके, और आपको मान के ये चलना है कि you are good enough. Okay, so full moon in Virgo. So this is all about today's reading guys, and I hope you like it. So if you like, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness.